हेलो दोस्तों, welcome back to madhavi's kitchen. आज मैं आपके लिए मैंगो की एक और बहुत ही मज़ेदार डेजर्ट की recipe लेकर आई हूँ। तो आज हम बनाएंगे ये बहुत ही डिलीशियस, मुंह में घुल जाने वाला सॉफ्ट और क्रीमी mango Bread Pudding. ये बहुत ही आसान है बनाने में और साथ ही ये इतना डिलीशियस लगता है ना, और इतना आसान है, इसे हम बिना बेक किए बिना स्टीम किए बनाएंगे। तो बहुत ही आसान recipe है। I hope आप सभी को बहुत पसंद आएगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग सा वीडियो। तो सबसे पहले पुडिंग बनाने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए चार स्लाइस ब्रेड। तो इस तरह का चार स्लाइस ब्रेड मैंने ले लिए हैं। अब क्या करेंगे हम, स्लाइस ब्रेड के जो साइड का हिस्सा है ना, उसको हम ट्रिम करके निकाल देंगे। और इसको ट्रिम करके हमें फेंकना नहीं है, इसका क्रम बनाकर हम टिक्की वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए, इस तरह से स्लाइस ब्रेड को मैंने ट्रिम कर लिया है। और अब स्लाइस ब्रेड को छोटे-छोटे टुकड़ों में चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो छोटे टुकड़ों में तोड़ करके भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये देखिए, छोटे टुकड़ों में मैंने इसको कट कर लिया है और ट्रांसफ़र कर लिया है एक ग्राइंडर जार में। अब इसको ग्राइंड करके ब्रेड का क्रम बना लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, तो हमारा ब्रेड का क्रम तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का मैंगो ले लिया है। अब मैंगो को कट करके इसका पल्प हम निकाल लेंगे। ये देखिए, कोई भी मैंगो जो आपको पसंद हो आप ले सकते हैं, कोई भी फ्लेवर हो, कोई भी मैंगो चलेगा यहाँ पे। तो ये देखिए, मैंगो का पल्प मैंने निकाल कर एक ब्लेंडर जार में डाल दिया है। इसको ब्लेंड करके इसकी स्मूथ सी प्यूरी बना लेनी है हमें। तो एक मैंगो का पल्प मैंने यहाँ पे निकाल कर ब्लेंडर में डाल दिया है। अब इसको ब्लेंड करके मैंने यहाँ पे स्मूथ सी प्यूरी बना ली है। ये देखिए, अब इसको साइड में रखते हैं और एक पैन में हम ले लेंगे आधा cup चॉप किया हुआ गुड़। इस डेजर्ट में आज हम गुड़ का यूज़ कर रहे हैं, बिना चीनी के ये डेजर्ट बनाएंगे। अब गुड़ में एक tbsp पानी ऐड करके हम मीडियम फ्लेम पर इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे और थोड़ी देर में ये गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे गुड़ जो है अच्छे से मेल्ट हो गया है। और अब हम फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे हम मैंगो की प्यूरी जो हमने तैयार करके रखी थी और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब फ्लेम को हम मीडियम हाई कर देंगे और इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक इसका वॉल्यूम आधा ना हो जाए। तो ये देखिए, इसमें उबाल आ चुका है। इसको लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। ये अभी थोड़ा सा थिन है, तो पकाते पकाते क्या होगा कि ये जो मैंगो का पल्प है ना, ये थिक हो जाएगा। अभी इसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है, इसलिए हमें थोड़ा सा इसको पकाते जाना है। तो ये देखिए, मीडियम फ्लेम पर इसको मैंने तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो मिक्सचर है ये बहुत थिक हो गया है और ये देख सकते हैं रिड्यूस भी हो गया है, लगभग आधा रह गया है ये।
तो यहाँ पे ये मैंगो और गुड़ का मिक्सचर हमारा तैयार हो गया है। तो इसको अब हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं और गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। और अब हम एक पैन में ले लेंगे दो cup दूध। ये देखिए यहाँ पे दो cup दूध मैंने ऐड कर दिया है। दूध में से थोड़ा सा दूध हम बचा लेंगे, इसमें हम Cornflour ऐड करेंगे। तो यहाँ पे इस दूध में हम डालेंगे one and half tablespoon cornflour और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब दूध में उबाल आने देंगे। दूध को बीच बीच में चलाते रहना ताकि दूध पैन के तले में ना लग जाए। फ्लेम मैंने हाई रखा है, हाई फ्लेम पर फटाफट से दूध में एक बॉयल आने देते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दूध में बॉयल आ चुका है। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे Cornflour का घोल जो हमने तैयार करके रखा था। ये देखिए, और अब इसको हम इस तरह से बीटर से लगातार चलाते रहेंगे। इस तरह से क्या होगा कि दूध में लम्प्स नहीं पड़ेंगे और इसको लगातार चलाते जाना है, क्योंकि दूध गाढ़ा होगा हमारा तो तले में चिपक सकता है। और इसी स्टेज पर हमें इसमें ऐड कर देना है ब्रेड का क्रम्ब जो हमने तैयार करके रखा था, और अच्छे से मिक्स करते जाना है। ये देखिए लो से मीडियम फ्लेम के ऊपर हम इसको पकाएंगे। ये देखिए, और धीरे धीरे आप देख सकते हैं ये मिक्सचर कैसे गाढ़ा होता जा रहा है। तो इसको हम दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि ये मिक्सचर अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। ये देखिए लगातार मैंने इसको चलाया और आप देख सकते हैं इस मिक्सचर में बिल्कुल भी लंप नहीं है, एकदम स्मूथ सा मिक्सचर ये तैयार हुआ है। और ये मिक्सचर आप देख सकते हैं एकदम गाढ़ा सा हो गया है। अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे मैंगो और गुड़ का मिक्सचर जो हमने तैयार करके रखा था। ये देखिए, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। और ये देखिए इस तरह से मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा कलर आ गया है इस मिक्सचर का। लाइट येलो कलर का ये मिक्सचर हमारा तैयार हो गया है। इसको लगातार चलाते रहेंगे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर और थोड़ा सा गाढ़ा होने देंगे। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की हो गई है। तो जैसे ही हमें लगे कि इसकी कंसिस्टेंसी गाढ़ी सी हो गई है, पुडिंग बनाने के लिए तैयार हो गई है कंसिस्टेंसी, तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी गाढ़ी है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें थोड़ा सा कलर और इन्हांस करने के लिए मैंने यहाँ पे ऐड किया है दो drop yellow gel food colour. आप चाहें तो यहाँ पे जेल food colour को स्किप भी कर सकते हैं। तो food colour को डालने के बाद मैंने अच्छे से इसको एक बार फिर से मिक्स कर लिया है। और ये लीजिए हमारा mango Bread Pudding बिल्कुल तैयार है सेट करने के लिए। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी का हमें पुडिंग तैयार करना है। इसको हम सेट करेंगे ना, बहुत अच्छे से सेट होगा। तो पुडिंग सेट करने के लिए मैंने इस तरह का एक कंटेनर लिया है। इसको इको बैग से पहले लाइन कर लेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम पुडिंग को डिमोल्ड करेंगे ना तो काफ़ी अच्छे से वो इस कंटेनर के बाहर आ जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से लाइन कर दिया है और अब हम इसमें डाल देंगे पुडिंग।
ये देखिए, तो मैंने इस तरह का रेक्टेंगल कंटेनर लिया है। आप चाहें तो कोई भी कंटेनर आपके पास हो आप ले सकते हैं, राउंड केक टिन भी ले सकते हैं। तो जिस भी शेप में आपको पुडिंग बनाना है आप उसको इस तरह से सेट कर सकते हैं। अब ऊपर का जो ये लेयर है इसको थोड़ा सा स्मूथ कर लेते हैं और अब इस पुडिंग को हम थोड़ा सा टैप कर लेंगे और ये हमारा पुडिंग तैयार है सेट करने के लिए। अब छः से आठ घंटे के लिए इस पुडिंग को हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए, आठ घंटे के बाद मैंने पुडिंग को फ्रिज से निकाल लिया है और आठ घंटे में हमारा जो पुडिंग है अच्छे से सेट हो गया है। ये देखिए, और इसने साइड्स भी छोड़ दिए हैं, इसका मतलब कि पुडिंग हमारा अच्छे से सेट हो गया है। तो इसको अब हम एक प्लेट में पलट देते हैं और इसको डीमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा mango Bread Pudding बना है। ये जो बेकिंग पेपर हमने लगाया था इसको निकाल देते हैं और ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। आइसक्रीम, कुल्फ़ी वगैरह तो हम हमेशा ही खाते हैं। एक बार इस तरह से Mango Bread Pudding बनाकर देखिए, बहुत आसान है और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और बिना sugar के है तो काफ़ी हेल्दी भी है। तो इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं हम ग्रेट किए हुए पिस्ता से और थोड़े से kesar के धागे इसके ऊपर ऐड कर देते हैं ताकि ये देखने में बहुत ही सुंदर लगे और kesar का फ्लेवर भी इसमें आ जाता है ना, वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमारा Mango Bread Pudding बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही बढ़िया स्मूथ, क्रीमी और डिलीशियस ये Mango Bread Pudding बना है। ये देखिए इसको इस तरह से कट करके हम सर्व करेंगे। आप चाहें तो नॉर्मल नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बनाने के लिए इस तरह का नाइफ़ यूज़ कर रही हूँ। और ये देखिए हमारा पुडिंग कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो ये देखिए इस तरह से इसको प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है। तो है ना दोस्तों, बहुत ही आसान सी recipe, तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत सारे फ्रेंड्स ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैं बिना sugar के पुडिंग की recipe शेयर करूं, तो आज मैं आपके लिए ये recipe लेकर आई हूं। I hope आप सभी को बहुत पसंद आएगी। तो एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। आपके फीडबैक पढ़कर मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों मिलते हैं एक ऐसी ही आसान सी इंटरेस्टिंग सी recipe के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care, good bye and thank you so much for watching.